अस्सलाम वालेकुम। आज डेट है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी और आज हम बात करने जा रहे हैं BHAKTI GEMS & JEWELLERY LTD के दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, दिसंबर का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली कंपनी ने अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंपनी ने अपने दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस तरीके की रेगुलर वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं, तो रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। BHAKTI GEMS & JEWELLERY LTD 35.5 rupees पर यह कंपनी अभी ट्रेड कर रही है। अगर एक हफ्ते का चार्ट पैटर्न देखें तो वैसे एक दिन में 9.57% का पॉजिटिव रिटर्न दिखाया है आज की डेट में कंपनी ने, और एक हफ्ते का अगर चार्ट पैटर्न देखें तो 0.62% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर एक महीने का ग्राफ देखें तो 124% का अच्छा खासा रिटर्न दिया है कंपनी ने। एक साल की बात की जाए तो 47% का निगेटिव ग्रोथ है। वहीं अगर हम 5 साल की बात करें तो 5 साल में 61% का पॉजिटिव रिटर्न है। मैक्सिमम में अगर हम जाएं तो भी 61% का पॉजिटिव रिटर्न है। मई 2017 में ये कंपनी लिस्ट हुई थी। और किस इंडस्ट्री को बिलोंग करती है कंपनी, तो डायमंड जेम्स एंड ज्वेलरी का कंपनी का काम है और स्मॉल कैप कंपनी है। सिर्फ 32 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। स्टॉक अभी रैंक कर रहा है 2786 पर। कंपनी प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस तरीके से वेबसाइट है, देख सकते हैं, welcome to BHAKTI GEMS & JEWELLERY LTD। तो कुछ इस तरीके से प्रोडक्ट है कंपनी के, कंपनी ज्वेलरी बनाती है और देख सकते हैं ऑर्नामेंट्स, एंटीक सेट। तो यहाँ पर जो है लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, हम अभी लॉगिन नहीं करेंगे। तो देख सकते हैं ओवरऑल ये कंपनी की वेबसाइट है और ये कंपनी का बिजनेस है। सारी चीज़ें इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल है भक्ति ज्वेलरी डॉट कॉम पर। तो बात कर लेते हैं ज़रा वैल्यूएशन की। तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो अभी माइनस फोर सिक्सटी एट है। वहीं इस कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखेंगे तो 129.94 है। वहीं अगर हम बात करें सेक्टर के प्राइस टू बुक वैल्यू की तो 6.42 है सेक्टर का प्राइस टू बुक रेशियो। वहीं इस कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो 2.16 है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात की जाए तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं, प्रमोटर के पास 53% की होल्डिंग है। वहीं म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और फॉरेन इंस्टीट्यूशन तीनों के पास कोई होल्डिंग नहीं है। ये एक निगेटिव पॉइंट है। प्रमोटर के पास 50% की होल्डिंग है, ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। वहीं रिटेल के पास क्या है, 46% की होल्डिंग है, जो कि एक न्यूट्रल बात है।
बात करें अगर रिजल्ट की तो according to screener dot in हम रिजल्ट देखेंगे BHAKTI GEMS & JEWELLERY LTD का। दिसंबर का क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, then हम पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट देखेंगे, then last में देखेंगे हम इंट्रिंसिक वैल्यू। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा पेशेंस के साथ, ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो क्वार्टरली रिजल्ट में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, पहले सेल्स देखेंगे, then operating profit देखेंगे, then last में हम देखेंगे नेट प्रॉफिट। तो सेल्स अगर हम देखें तो सितंबर के क्वार्टर में 20 करोड़ का सेल्स था, दिसंबर क्वार्टर में बढ़कर हो गया 27 करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 23 लाख का नुकसान हुआ था, दिसंबर के क्वार्टर में हुआ है 9 लाख का नुकसान। वहीं नेट प्रॉफिट की बात करें तो 15 लाख का नेट प्रॉफिट था सितंबर के क्वार्टर में, दिसंबर के क्वार्टर में हो गया है 14 लाख का नेट प्रॉफिट। अब आप ये पूछेंगे कि ये नेट प्रॉफिट कहाँ से आया है, जब ऑपरेटिंग प्रॉफिट में नुकसान हुआ है तो नेट प्रॉफिट में फ़ायदा कैसे हो गया है? तो उसका रीज़न एक है, वो है अदर इनकम। अदर इनकम जो कि इनका 37 लाख का था सितंबर के क्वार्टर में, दिसंबर के क्वार्टर में बढ़कर हो गया है 39 लाख का। आफ्टर टैक्सेशन, टैक्स कटने के बाद, डिप्रिसिएशन होने के बाद, सब कुछ मिलाकर इनको 14 लाख का प्रॉफिट हुआ है दिसंबर के क्वार्टर में, जो कि सितंबर के क्वार्टर में 15 लाख का मुनाफा था। तो आप ये कह सकते हैं, देखिए ऑपरेट इनका रेवेन्यू जो है अच्छा आया है, ठीक है, रे-, रेवेन्यू में ग्रोथ हुई है। इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है उसमें भी आप कह सकते हैं कि नुकसान कम हुआ था, तो ये भी ग्रोथ है। नेट प्रॉफिट में भी ठीक ठाक आया है बराबर, तो रिजल्ट आप कह सकते हैं काफ़ी अच्छा आया है। वहीं अगर हम बात करें मार्केट कॉम्पिटिटर की, तो इनके मार्केट कॉम्पिटिटर है कौन है? सबसे पहले तो टाइटन है, टाइटन कंपनी, दूसरा है Rajesh export, Vaibhav global, Kalyan jewellers, Goldiam initial, और कौन है, रिनेस ग्लोबल और थंगा माइल ज्वेलरी। तो ये है इनके मार्केट कॉम्पिटिटर। बात करें अगर पॉजिटिव पॉइंट और निगेटिव पॉइंट की, तो पॉजिटिव पॉइंट क्या क्या है कंपनी में? पॉजिटिव पॉइंट ये है कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, साथ ही साथ क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी ने अच्छा एक्सपेक्ट किया था और कंपनी ने अपना डेप्टर डेज को डिक्रीज किया है, 34 डेज से कितना कर दिया है, 23 डेज कर दिया है। वहीं सेल्स ग्रोथ जो है कंपनी का काफ़ी अच्छा है, पिछले 10 सालों में 23% का सेल्स ग्रोथ है, जो कि काफ़ी अच्छा है। वहीं निगेटिव पॉइंट की बात करें तो कंपनी डिविडेंड अच्छा पे आउट नहीं कर रही है अपने इन्वेस्टर को। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो काफ़ी लो है कंपनी का और साथ ही साथ रिटर्न ऑन इक्विटी भी कंपनी ने अच्छा जनरेट नहीं किया है। और प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो डिक्रीज, अ, हुई है पिछले 3 सालों में 15% डिक्रीज हुई है, जो कि एक निगेटिव पॉइंट है। तो ये तो सारी बातें हो गई निगेटिव पॉइंट्स की और पॉजिटिव पॉइंट्स की। अब बात कर लेते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू की। तो according to ticker tape dot in BHAKTI GEMS & JEWELLERY LTD का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो अभी सही नहीं है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न इसने नहीं दिया। डिविडेंड अच्छा पे आउट करती नहीं कंपनी, एंट्री पॉइंट के लिहाज से स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है, लेकिन ये स्टॉक इस पर जो है एक रेड फ्लैग अवेलेबल है।
और रेड फ्लैग क्यों है? रेड फ्लैग इस वजह से है कि ये स्टॉक जो है एएसएम लिस्ट पर लिस्टेड है, तो ऐसे स्टॉक में थोड़ा सा बच कर रहे हैं जो एएसएम लिस्ट में लिस्टेड है। हालांकि अभी कुछ पक्का अभी आया नहीं है कि क्यों लिस्टेड है, तो ऐसे स्टॉक से थोड़ा सा अभी आप बच कर रहे हैं जो कि एएसएम लिस्ट या जीएसएम लिस्ट पर लिस्टेड हो। तो ये थी मेरी video Bhakti gems and jewellery limited के दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बता दिया और नेगेटिव पॉइंट भी बता दिया है, तो अभी आपको डिसाइड करना है कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसे कि देख सकते हैं इस तरीके की रेगुलर वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं, तो रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद।